वाव, only 2500 रूपीज के अंदर में इतना आच्छा Bluetooth कॉलिंग स्मार्ट वाच Hello friends, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब वाचे होंगे दोस्तों, आज मेरे पास Firebolt ब्रांड से आने वाला एक Bluetooth कॉलिंग स्मार्ट वाच है मेरे पास पहले से एक Firebolt का स्मार्ट वाच है जिसका model number है BSW001 और यह नर्माल स्मार्ट वाच है इसमें calling का feature नहीं मिलता है और इसका model number है BSW004 और इसमें Bluetooth calling feature मिलता है और जब Flipcard में कोई sale चलता है तो यह 25 के अंदर में मिलता है अज का इसी वीडियो में सब से पहले इसका unboxing करेंगे और इसका review करने के साथ साथ इसका कुछ feature बताऊंगा देन वीडियो का end में बताऊंगा कि क्या यह smartwatch भ्यालू फर्मानी है या नहीं है और क्या आपको इसको purchase करना चाहिए या नहीं चाहिए सिर्फ इसी एक वीडियो में यह सभी topics को कभर करने वाला हूँ आप इसी वीडियो को कोहीं पर भी skip मत किजिए पुरे शुरू से लेकर end तक दखते रहिए so hello friends मेरा नाम में अभिसेक और आप दख रहे हैं मेरे यूटूब चैनल स्टार अभिसेक टेकनिकल स्टार्ट करते हैं और जिनको पता नहीं है उनको बता दू कि हमारा टेलिग्राम पे एक डिल्स का फ्यामिली है जहां पे मैं अच्छा अच्छा डिल्स पोस्ट करता रहता हूँ अगर आपको डिल्स दखना आच्छा लगता है डेस्क्रिप्सन पे लिंक है आप जैन कर सकते हैं और मैंने इसको ओनली 2499 में पॉच्छेस किया हूँ चलिए अब करते हैं इसका ओन बॉक्स इसके अंदर में है हमारा स्मार्ट वाच का बॉक्स आयर बोल्ट टक और इसका जो मैं हाइलाइटेड स्पेक्स है ये है ब्लूटुथ कॉलिंग दोस्तों मैं नोटिस किया कि इसका सभी साइड में कुछ ना कुछ फीचर्स में सन है और ब्याग साइड में भी फीचर्स है और इसका एमर्फी है 9999 रूपीज और इसी वाच को देखने के लिए मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ चलिए अब इसको ओपन करते हैं सबसे उपर में एक यूजर मानुआल मिल जाता है दनिस के अंदर में है हमारा में स्मार्ट वाच चलिए अब इसको निकलते हैं यह है USB टाइप है to magnetic charging cable इसके अलावा इसका box में और कुछ cards है तो चलिए अब यह सभी को यहाँ पे side पे रखता हूँ अब देखेंगे हमारा में प्रोड़क्ट जो कि है smart वाच और मेरा ये वाच में square डाइल था बट इसमें round shape का डाइल है और यह metal का है जिसको वज़ा से इसका quality आच्छा लगता है यहाँ पे mention है fire bolt और यहाँ पे है इसका कुछ sensors और इसमें silicon का strap मिल जाता है जिसको अपने replace भी कर सकते हैं और इसका भी quality आच्छा है और यह strap के साथ ये watch का weight है only 60 gram और इसका display के उपर में एक plastic का layer है इसको निकलने के बाद और मुझे आच्छा लगा कि इसमें pre applied screen protector मिलता है और यह है इसका multifunctional navigation button और इसको long press करके hold किजिए यहाँ पे fire bolt लिखा हुआ आएगा आप इसका home screen को long press करके hold किजिए इसमें 7 pre loaded watch faces मिल जाता है इसमें 1.28 inch का HD IPS display मिलता है और यह देखने के लिए आच्छा लगता है इसको scroll down करने से यहाँ पे increase and decrease कर सकते हैं वह इदर इसके पास में है setting और setting में है stopwatch, alarm, countdown, brightness, phone, call reset, sec, theater, reset, power off, then about और up और QR code इसका नीचे है इसका notification panel left से right को swipe करने से इसका सभी feature का shortcut यहाँ पे है जैसा की trach, camera, सभी health monitoring features, right to left को swipe करने से यहाँ पे है step counter, sleep, heart rate, exercise, phone, blood pressure, spo2, weather, shutter button, then player और यह बटन से अब व्याग कर सकते हैं और home page में इसको off भी कर सकते हैं दोस्तों जितने भी सरे budget watch है वो सभी watch में यह सभी sensor आच्छे से वार्क नहीं करता है तो इसलिए आपको जो भी measure करना है physical device से measure कीजिए और यह smart watch का setup करने के लिए आप प्ले device के उपर क्लिक कीजिए जो भी permission मांगता है allow कीजिए और यहाँ पे मेरा दो smart watch आगया अब test करने वाले हैं bhw004 का इसके उपर क्लिक कीजिए और अब इसमें battery बहुती काम है और यहाँ पे time भी sync हो चुका है और इसका application में आपको बहुते सारे features मिल जाएगा जैसा कि अपने यहाँ से watch faces को change कर सकते हैं more watch faces के उपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको बहुते सारे अच्छे अच और आप watch faces को customize भी कर सकते हैं इसके उपर क्लिक कीजिए देन edit के उपर क्लिक कीजिए select picture अगर आपना picture यहाँ पे रखना चाते हैं उसके उपर क्लिक कीजिए then hand notification अपने जो भी application का notification इसमें लेना चाते हैं उसको यहाँ से enable कीजिए यह shutter button से आप आपना picture को ले सकते हैं shutter के और पर क्लिक कीजिए और आपका फिटो क्याप्चर हो जाएगा और यहां पर हेप प्लुटूफ को अड़ करेंगे इसमें सौ करेगा इसमें कॉलिंघर को यूज करने के लिए इसमें होगा फोन अफोगा इसको एन किजिए देन अपना फोन का Bluetooth को on करके pair किजिए अब यह pair हो चुका है यहाँ पे call and audio दोनो on है अब इसका calling का testing करते हैं यहाँ पे contact अब मैं JioCare को call करता हूँ देखिए तुरोंत यहाँ पे call connect हो चुका है और यहाँ से आप volume off and volume down कर सकते हैं और इसमें inbuilt speaker मिलता है और आप यहाँ से call को mute and end कर सकते हैं और आपका incoming call आने के बाद यहाँ पे slow करेगा आप यहाँ से call को answer और reject कर सकते हैं चलिए अब answer करते हैं तो चलिए अब इसमें एक music को play करते हैं play इसका speaker इतना ज्यादा loud तो नहीं है फिर भी ठीक है और इसका manual में मैंसन है Bluetooth calling mode में इसका battery backup 5 days रहेगा और calling mode को disable करने से 10 days का battery backup देगा और standby time है 30 days और यहाँ पे जितना भी days का battery backup लिखा हुआ है आप मान के चलो इसका यह half days का battery backup देगा तो चलिए फाइनाली अब आपको वताऊंगा कि आपको यह smartwatch को purchase करना चाहिए या नहीं तो देखिए दोस्तों इस वीडियो का description पे इसका best by link देदूँगा आप इसका price को check किजिए और यह watch आपको 2500 के अंदर में मिलता है तो आप इसको लिजिए नहीं तो इसको math लिजिए अगर इसका price 3000 या 3000 प्लस दिखाता है आप इसको math लेना आप हमारा telegram पे join करके रखिए और जब इसका deals आएगा तो अब एगेन इसको share करूँगा तो आप इसको ले सकते हैं और इसके अलावा बहुत सरे अच्छा अच्छा deals हमारा telegram चैनल पे देखने के लिए मिलेगा description पे link है join कर लिजिए और इस वीडियो आपको कैसा लगा यह मुझे comment section में बताईए और इस वीडियो को एक like करने के साथ साथ हमारा channel को किजिए subscribe bell icon को दबा के all के उपर click किजि क्योंकि YouTube में मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसका notifications अब के पास सबसे पहले चला जाएगा इस वीडियो में तो इतना ही फिर से मिलते हैं एक next interesting वीडियो के साथ stay home stay safe good bye